नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। DELED 3rd Sem 🔴 के सितंबर 2021 पेपर के लिए हम आपको बैक टू बैक गणित की जो है क्लासेस करा रहे हैं। तो आज हम देखेंगे क्लास नंबर 16 और आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा वृत्तखंड, कोण और उस पर आधारित प्रश्न और वृत्त पर आधारित प्रश्न। मोस्टली आज जितने भी क्वेश्चन हम देखेंगे सब चित्र पर आधारित होंगे, वृत्त पर आधारित होंगे। इससे पहले हमने 15 नंबर का टॉपिक, 15 नंबर की क्लास देखी थी। पिछला वाला वीडियो साइड में आई बटन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये सारी चीजें हम आपको कोर्स में करा चुके हैं। इसमें देखेंगे आप तो वृत्तखंड और त्रिज्यखंड हमने देखा था इससे पहले। वृत्तखंड का जो कोण है ये भी हम देखेंगे और वृत्त के चाप द्वारा वृत्त के केंद्र और परिधि पर बने कोण जो है उनका संबोध और उनका पारस्परिक संबंध ये भी देखेंगे। बाकी 19-20 टॉपिक भी हम लगभग कवर ही करा चुके हैं, पर हम प्रश्न जो है वो ऐसे करके सीरियल वाइज देख रहे हैं। तो शुरू करते हैं उस प्रश्न से जो मैंने पिछले वाले वीडियो में आपसे पूछा था। प्रश्न था आपका कि दो वृत्तों की त्रिज्याएँ आपको दे रखी थी क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर, और उस वृत्त की त्रिज्या आपको बतानी थी जिसका जो क्षेत्रफल है वो इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के जो है वो बराबर है। ये आपका प्रश्न था। अब स्टेप बाय स्टेप जो है वो करते हैं। इस पर बेस्ड सेम ऐसा ही क्वेश्चन हमने इससे पहले कराया था। तो दो वृत्तों की बात हो रही है, तो इसमें हम क्या करते हैं, जो पहला वृत्त है उसको सबसे पहले लेते हैं। पहले वृत्त है उसका क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। क्षेत्रफल क्यों निकालना है? क्योंकि प्रश्न कह रहा है कि इन दोनों का जो क्षेत्रफल है वो ऐसा वृत्त आपकी की त्रिज्या आपको बतानी है जिसका जो क्षेत्रफल है वो इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर है ना। तो इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल की बात की गई है, इसलिए हम सबसे पहले वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर दूसरे वृत्त का निकालेंगे। तो पहले वृत्त का क्षेत्रफल फॉर्मूला क्या होता है आपका, पाई आर स्क्वायर फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर पाई वैल्यू रखते हैं, तो पाई आर की वैल्यू आपको पहले वृत्त के लिए 8 दे रखी है, तो गुणे 8 और स्क्वायर है तो गुणे 8, एट एट जा होता है 64। यहाँ से आपका मान निकल कर आएगा 64 पाई और सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि सेंटीमीटर एक बार है और दोबारा में भी सेंटीमीटर है, आर का स्क्वायर है तो centimetre into centimetre centimetre square. Pi का मान हम नहीं रखेंगे क्योंकि मैंने इससे पहले भी आपको सेम क्वेश्चन कराया था, वहां पर भी बताया था कि पाई का मान हम इसलिए नहीं रखेंगे क्योंकि लास्ट में जब दोनों को बराबर रखते हैं तो पाई की वैल्यू कट जाएगी। तो ये तो हो गया पहले वृत्त का। अब बात करते हैं दूसरे वृत्त की। तो दूसरे वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो भी निकाल लेते हैं। दूसरे वृत्त का क्षेत्रफल के लिए भी फॉर्मूला वही रखेंगे, पाई आर स्क्वायर, पाई की जगह पाई, आर की जगह अब 6 सेंटीमीटर रखेंगे क्योंकि प्रश्न दे रखा था। आर स्क्वायर मतलब छह गुणे छह, तो छह का स्क्वायर छत्तीस, यानी छत्तीस पाई यहाँ से भी आ जाएगा और सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ से भी आ जाएगा। पहले वृत्त का क्षेत्रफल भी आ गया, दूसरे का भी आ गया। अब प्रश्न कह रहा है कि ऐसे वृत्त की त्रिज्या बताइए जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर हो। तो दोनों वृत्तों को एक साथ बात की गई है तो इन दोनों को हम क्या कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं। तो हम क्या कहेंगे कि प्रश्न के अनुसार सबसे बड़े वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो क्या हो जाएगा, सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल वो इन दोनों का टोटल हो जाएगा, यानी कि चौसठ पाई प्लस छत्तीस पाई। चौसठ में छत्तीस जोड़ेंगे तो सौ पाई आपका आएगा और सेंटीमीटर स्क्वायर। अब उस वृत्त की त्रिज्या बतानी है, यानी कि जिसका क्षेत्रफल कितना है, जिसका क्षेत्रफल 100 पाई सेंटीमीटर। आप समझे आप प्रश्न को, इसी वृत्त की त्रिज्या पूछी गई है क्योंकि हमने दोनों का निकाल लिया, अलग-अलग वृत्त का क्षेत्रफल उनको जोड़ लिया। अब जो जोड़ने के बाद ये मान आया, ये सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल हमें पता चल गया। और प्रश्न क्या कह रहा था, इसी बड़े वाले वृत्त के क्षेत्रफल को लेकर कह रहा था कि उस वृत्त की त्रिज्या बताइए जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर है। तो इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का योग हमने निकाल लिया। अब हमें इसकी त्रिज्या यानी कि आर निकालनी है। तो आर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर जो है ये बराबर रख देंगे किसके, हंड्रेड पाई के। या इस चीज को थोड़ा सा और डिटेल में आपको करके बता देते हैं ताकि आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो कि अब जो सबसे बड़ा वृत्त है उसका क्षेत्रफल के लिए फॉर्मूला लिखेंगे कि वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर ये होता है। ये अब सबसे बड़े वृत्त की बात हो रही है जो बाद में जोड़ने के बाद बना। तो ये वृत्त का क्षेत्रफल, इसका मान हमें 100 पाई पता है, तो इसकी जगह हम 100 पाई जो है वो मान रख देते हैं और पाई आर स्क्वायर तो इधर है ही है, तो इसको ऐसे ही रख देंगे। आप समझे आप ये वैल्यू कहाँ से आई है। अब यहाँ से हम पाई की जगह इधर भी है और इधर भी है, तो दोनों को पाई से पाई जो है वो काट देते हैं। तो हंड्रेड बराबर जो है वो किसके आया, आर स्क्वायर के आया। तो आर की वैल्यू अगर निकालेंगे तो अंडर रूट में आपका हंड्रेड जो है वो आएगा और अंडर रूट से जब बाहर आएगा तो दस आपका बचेगा और सेंटीमीटर में आपका मान जो है वो आ जाएगा। तो दस सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाएगा। इस टाइप पर सेम ऐसा क्वेश्चन हमने इसके लिए कराया भी था। चलिए अब देखते हैं हमारे आज के टॉपिक पर बेस्ड जो है वो प्रश्न। तो ये आपका जो है वो चित्र दे रखा है। इस चित्र में क्या-क्या वैल्यू प्रश्न में आपको दे रखी थी वो हम साइड में लिखते हुए चलेंगे और समझाते हुए चलेंगे। तो प्रश्न आपका कह रहा था कि जो चित्र है इसमें वृत्त की दो जीवाएं हैं, कौन-कौन सी? एक ये आपकी ए बी जीवा है। जीवा क्या होता है? जो कि केंद्र से होकर ना जाए। ए बी जीवा है और दूसरी ये जीवा आपकी सी डी है। तो क्या कह रहा है प्रश्न कि वृत्त की दो जीवाएं हैं ए बी और सी डी, ये एक दूसरे को वृत्त के बाहर जो है एक बिंदु है पी बिंदु, इस पर जाकर जो है वो काटती हैं। इतना बेसिक सा आपको समझ में आ रहा है। साथ में ये भी कह रहा है कि यदि पी की जो वैल्यू है वो आपकी 30 डिग्री है, ये भी कह रहा है कि यदि ए की वैल्यू जो है वो 35 डिग्री है, तो आपको जो मान है वो किसका बताना है, सी बी पी का बताना है। ये वाली वैल्यू आपको जो है वो बतानी है। यहाँ पे लिख भी देते हैं एंगल सी बी पी का मान आपको बताना है। अब देखिए कैसे करेंगे इसको। तो सबसे पहले जो एंगल सी वाला है, ये वाला एंगल, ये इस एंगल ए के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये एक ही वृत्तखंड के जो है वो कोण है। तो आप क्या लिखेंगे कि एंगल सी जो है ये एंगल ए के बराबर हो जाएगा, और ब्रैकेट में इसे लिखेंगे जरूर कि ये जो है वो एक ही वृत्तखंड के कोण है। बेसिक चीजें सब हम इससे पहले बता चुके हैं, इसलिए अब हम डायरेक्ट ही आपको बताते हुए चल रहे हैं, एक ही वृत्तखंड के कोण है। दूसरी चीज, जो एंगल आपका ये देख रहे हैं सी बी पी, जिसका मान प्रश्न में पूछा गया था, इसमें आप देखेंगे तो इसमें जो ये बी सी पी एंगल है आपका, ये वाला एंगल, और सी पी बी यानी कि ये वाला एंगल जो 30 डिग्री दे रखा है, और सी बी पी यानी कि ये वाला एंगल। ये देखिए एक त्रिभुज पूरा बन रहा है आपका, और त्रिभुज के तीनों जो कोण होते हैं उनका योग कितना होता है, वो होता है आपका 180 डिग्री। ये वाली वैल्यू हमें 35 पता चल गई है, क्योंकि ये वाला एंगल जो है ये आपका इसके बराबर है, एक ही वृत्तखंड के कोण है। तो अगर हमको ये वाली वैल्यू भी पता चल गई है और इधर वाली 30 पहले से ही दे रखी थी, तो हम क्या ये वाली बी वाली वैल्यू नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते हैं, और यही तो आपका मान पूछा गया था। तो आप समझे, इसको हम लिख के दिखाते हैं। हमने तो पहले आपको ऐसे समझाने के लिए समझा दिया था। जो हम लिखेंगे इधर, वो इधर आप चित्र में भी देखते हुए चलिएगा कि जो एंगल या त्रिभुज ही लिख देते हैं, त्रिभुज सी बी पी में angle B C P plus angle C P B, यानी कि ये वाला एंगल सबसे पहले ये लिखा हुआ है और ये वाला एंगल यानी कि ये लिखा हुआ है, और प्लस नीचे लिख देते हैं प्लस सी बी पी यानी कि ये वाला एंगल। त्रिभुज के तीनों कोण हैं, इनका टोटल कितना होगा 180 डिग्री। अब यहाँ पर जो सबसे पहली वाली वैल्यू है बी सी पी वाली, ये वाली जो वैल्यू है ये कितनी थी, 35 थी, हमने ऊपर बताया एक ही वृत्तखंड के कोण है तो उसकी जगह हमने 35 डिग्री मान रख दिया। प्लस जो सी पी बी लिखा हुआ है इसकी वैल्यू देखिए तो 30 दे रखी है, इसको भी हमने 30 रख दिया।
प्लस सी बी पी जो है इसकी वैल्यू देखिए, ये आपको निकालनी है प्रश्न में। देखिए यही तो आपको मान निकालना था, तो अब इसकी जगह हम ऐसे ही रख देते हैं सी बी पी और बराबर 180 डिग्री। अब आसानी से आप निकाल सकते हैं, अब तो कुछ करना ही नहीं है। 35 और 30 आपस में जोड़ेंगे तो होगा पैंसठ, यहाँ पर क्या आएगा 65 degree plus angle C B P बराबर 180 डिग्री। अब सी बी पी का मान निकालना है तो पैंसठ को बराबर के उधर ले जाते हैं तो माइनस में हो जाएगा, उधर जा कर के माइनस में पैंसठ हो जाएगा और घटाने पर आपका जो मान है वो 115 डिग्री जो है वो आ जाएगा और यही आपका आंसर हो जाएगा। आसान था प्रश्न, बस केवल चित्र को अगर आप समझ लेंगे तो आप आसानी से कैसा भी प्रश्न आ जाए आप कर ले जाएंगे। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। और वीडियो पसंद आ रहा हो, चीजें समझ आ रही हो, लाइक सभी लोग अवश्य करते रहिएगा। आपके लिए यहाँ सारी मेहनत की जा रही है, एक लाइक तो आप सभी लोग का बनता ही है और लोग साथ शेयर भी करते रहिएगा ताकि और लोग भी वीडियो के साथ जुड़ते रहें। ये आपका प्रश्न है, इस प्रश्न को समझते हैं। इस प्रश्न में कह रहा है कि ये जो चित्र है इसमें ओ जो है वो वृत्त का केंद्र है, ओ जो है ये वृत्त का केंद्र है। कह रहा है वृत्त की जो त्रिज्या है वो जो है वो पांच सेंटीमीटर है। अब त्रिज्या इसमें क्या है, ये जो है ये व्यास, ये जो है वो जीवा है, ए बी जो है ये जीवा है। प्रश्न में क्या रहा है कि जो वृत्त की त्रिज्या है वो जो है वो पांच सेंटीमीटर है और त्रिज्या यहाँ पर दिखाई नहीं गई है तो हम क्या कर सकते हैं, इसको इससे मिला सकते हैं, तो ये आपकी पांच सेंटीमीटर यहाँ पर हो जाएगी। चाहे तो आप इधर भी मिला सकते हैं तो ये भी आपकी पांच सेंटीमीटर ही होगी। हम एक ही साइड मिलाते हैं क्योंकि फिर एक ही साइड से हम इसका जो मान है वो निकाल लेंगे। तो पांच सेंटीमीटर ये दे रखी है प्रश्न में। आगे प्रश्न ये कह रहा है कि वृत्त की एक जीवा जो है वो ए बी है। ये जो ए बी नीचे है ये क्या है, ये आपकी जीवा है। जीवा मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो केंद्र से होकर ना जाए इस टाइप से वो जीवा कहलाती है। तो ये ए बी जो है वो क्या है, जीवा है। फिर कह रहा है प्रश्न जिसकी जो लंबाई है वो छह सेंटीमीटर है। तो ए बी जो है इसकी जो लंबाई है वो छह सेंटीमीटर दे रखी है। यहाँ पर हम जीवा हटाकर सीधे लंबाई दर्शा देते हैं, छह सेंटीमीटर ये हमें दे रखी है। आगे प्रश्न में ये भी कह रहा है कि जो ओ एम है, ये वाला जो आप देख रहे हैं सीधे, ये ओ एम जो है ये लंब है ए बी पे। ओ एम जो है ये लंब है ए बी पे। लंब से क्या फर्क पड़ता है, जिस पर भी इस टाइप से लंब पड़ता है वो दो बराबर भागों में उसको जो है वो बांटता है, यानी जो ए एम है ये एम बी के बराबर हो जाएगा। और दूसरी चीज क्या है, यहाँ पर जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री जो है वो बनता है जब लंब जो है इस टाइप से डाला जाता है।
तब ये आपकी शर्तें जो है वो निकलती हैं। तो प्रश्न में कह रहा है ओ एम जो है वो ए बी पर लंब है, तो प्रश्न में क्या पूछ रहा है, प्रश्न कह रहा है ओ एम की लंबाई जो है वो बताइए, ये आपसे पूछ रहा है। अब प्रश्न बहुत ही आसान है, हम इस प्रश्न को आपको ऐसे ही डायरेक्ट चित्र में भी बता सकते हैं। देखिए जब ये लंब पड़ा ऊपर से तो ये जो ए बी है ये दो बराबर भागों में जो है वो बढ़ जाता है, यानी ए एम जो है इसकी वैल्यू इस एम बी की वैल्यू के बराबर हो जाएगी। टोटल छः थी तो ये कितनी हो जाएँगी, तीन तीन जो है वो हो जाएँगी, इतनी वैल्यू आपकी तीन हो जाएगी और इधर वाली भी तीन हो जाएगी। अब ये ओ ए एम ये वाला जो आप त्रिभुज देख रहे हैं इस टाइप से, जिसमें ओ है, ए है और एम है, इसमें पाँच सेंटीमीटर ये जो है कर्ण है, क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री बन रहा है, इस टाइप से लंब पड़ रहा था इसलिए तो पाँच सेंटीमीटर कर्ण है, आपका जो आधार है तीन सेंटीमीटर है और लंब ही तो आपसे ओ एम पूछा गया है। तो आप आसानी से पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, तो आपका जो मान है डायरेक्ट ही जो है वो निकल के आ जाएगा। तो हम इसको पाइथागोरस प्रमेय लगा के आप डायरेक्ट दिखाते हैं, क्योंकि बेसिक सामने जो है वो बता दिया। तो लिख देते हैं पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। कर्ण की वैल्यू पाँच है, उसकी जगह पाँच रखते हैं, पाँच का स्क्वायर। कर्ण पाँच है, लंब जो है ये आपका ओ एम है जिसका मान हमें निकालना है, तो इसकी जगह ओ एम स्क्वायर लिख देते हैं, प्लस आधार आपका तीन है तो इसको तीन का स्क्वायर लिख देते हैं। अब पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस होगा बराबर ओ एम स्क्वायर को ऐसे रहने देते हैं, और ये तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ होगा। नौ बराबर के उधर जाएगा तो पच्चीस में से घट जाएगा, पच्चीस में से नौ घटाएँगे तो कितना बचेगा, सोलह बचेगा। तो आपका यहाँ से ओ एम स्क्वायर जो है इसकी वैल्यू सोलह के बराबर आएगी। अब ये स्क्वायर उधर जाएगा तो सोलह के अंडर रूट में लग जाएगा, तो आपका जो मान है वो अंडर रूट से जब बाहर निकलेगा तो चार का होता है आपका अंडर रूट, यानी चार का स्क्वायर सोलह होता है, तो ओ एम की वैल्यू चार सेंटीमीटर जो है वो निकल करके आ जाएगी। ये आपका चार सेंटीमीटर जो है वो आंसर हो जाएगा। तो आसान सा प्रश्न था, बस छोटी सी चीज केवल इतना आपको पता होना चाहिए कि जब ये लंब ऊपर से डाला जा रहा है तो ये दो बराबर भागों में बांट रहा है, और दूसरी चीज जो ये एंगल बन रहा है यहाँ पर वो 90 डिग्री का कोण जो है वो बनाता है। देखते हैं चलिए हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ए ओ ओ एम, इस टाइप से सारी वैल्यू दे रखी है। तो देखते हैं प्रश्न में दे क्या रखा है कि एक वृत्त है जिसमें एक 10 सेंटीमीटर लंबी जीवा खींची गई है। नीचे आप देख रहे हैं जो ये ए बी है ये क्या है, जीवा है, इसकी लंबाई 10 सेंटीमीटर है और इसकी वृत्त के केंद्र से दूरी आपको ये जो है वो दे रखी है जीवा, ये कितनी दे रखी है, बारह। अभी तो हमने तो क्वेश्चन देखा था उसमें यही वैल्यू निकालनी थी और यहाँ पर ये दे रखा है ऑलरेडी, और कितना कह रहा है कि 12 सेंटीमीटर है। और प्रश्न में क्या कह रहा है कि वृत्त की त्रिज्या जो है वो बताइए।
ये आपसे पूछ लिया गया है। तो त्रिज्या आपका ये ओ ए जो है ये त्रिज्या है, तो यही आपसे जो है वो पूछी गई है। प्रश्न समझ गए आप? अब करेंगे कैसे? तो यहाँ पर भी ऐसा कुछ नहीं है, सेम वैसे क्वेश्चन है, बस पाइथागोरस प्रमेय में जैसे वहाँ पर वैल्यू आपको लंब की निकालनी थी, यहाँ पर कर्ण की निकालनी है। देखिए ओ एम जो है ये लंब है किस पे, ए बी पे, तो इसलिए ए एम जो है ये एम बी के बराबर हो जाएगा। ए एम जो है ये एम बी के बराबर हो जाएगा। तो ए एम और पूरा जो ए बी था उसकी वैल्यू दस थी, तो ये आधा आधा कितना हो जाएगा, ए एम की वैल्यू भी पाँच हो जाएगी और एम बी की वैल्यू भी पाँच हो जाएगी। बाकी ये सारी चीजें मैं आपको समझा रहा हूँ, जब आप पेपर में आएगा तो पूरा लिख के बताएँगे कि लंब डाला जा रहा है इसलिए दो बराबर भागों में बांटता है, इसलिए ए एम बराबर एम बी बराबर पाँच सेंटीमीटर इस टाइप से लिख के दिखाएँगे। मैं तो यहाँ पर केवल आपको समझा रहा हूँ। तो ए एम बराबर एम बी हो गया। अब ये वाली जो वैल्यू है हमें पाँच पता चल गई, जो लंब है वो हमें बारह पहले से ही पता था, तो क्या कर्ण आप नहीं निकाल सकते? कर्ण ही ये ओ ए होगी, क्योंकि जब लंब डाला जाता है तो ये समकोण आपका होता है और समकोण के सामने वाली जो भुजा होती है वही आपकी कर्ण होती है। तो आप सीधे सीधे यहाँ पर वही पाइथागोरस लगा देंगे, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो कर्ण की वैल्यू आपको निकालनी है, यानी कि यहाँ पर हम ओ ए लिख देते हैं। लंब की जगह हमें बारह दे रखा है, आधार की जगह हमने पाँच निकाल ही रखा है। तो बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस, पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, एक सौ चौवालीस में पच्चीस जोड़ेंगे तो one six nine O A square की वैल्यू आएगी। ओ ए की निकालेंगे वैल्यू तो ये जो स्क्वायर है इधर जाके अंडर रूट में लग जाएगा, तो ओ ए की वैल्यू अंडर रूट में वन सिक्सटी नाइन, और यहाँ से जब बाहर आप निकालेंगे वन सिक्सटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, तेरह का होता है, तो तेरह सेंटीमीटर आपका आंसर यहाँ से निकल करके आ जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका है कि यहाँ पर आपको प्रश्न में पी क्यू आर की वैल्यू जो है वो सौ डिग्री दे रखी है, ठीक है। एक चीज और, कोर्स जो है आपका मैथ का लगभग कंप्लीट ही हो गया है थर्ड सेमेस्टर का, तो वीडियो के मेन कमेंट में ये सभी लोग अवश्य बताइएगा कि क्या हम किसी और सब्जेक्ट को शुरू करें या फिर कोर्स देखिए थर्ड सेमेस्टर का हम पूरा करा चुके हैं। ये हम जो आपको मैथ की क्लासेस करा रहे थे एक Revision के तौर पर करा रहे थे, तो एग्जाम से पहले आप और किस सब्जेक्ट का Revision देखना चाहते हैं या इसी सब्जेक्ट के और क्वेश्चन देखना चाहते हैं या Model Paper देखना चाहते हैं, तो मतलब अपना जो विचार है कमेंट में अवश्य बताइएगा, उसी हिसाब से फिर हम थर्ड सेमेस्टर में आगे चीज़ें जो है वो कंटिन्यू रखेंगे। तो इस प्रश्न में पी क्यू आर की जो वैल्यू है वो दे रखी है आपको सौ डिग्री, और पी और क्यू, ये आपका पी है, ये आपका क्यू है और ये आपका आर है।
इसके बारे में ये लिखा है कि जहाँ पर पी, क्यू तथा आर केंद्र ओ वाले वृत्त पर स्थित जो है वो बिंदु हैं। तो आपको यहाँ पर जो वैल्यू निकालनी है वो निकालनी है ओ पी आर की। यहाँ पर लिख भी देते हैं ओ पी आर, इसका मान आपको बताना है ओ पी आर। और इस जो प्रश्न है इसमें वही प्रमेय लगेगी जो हमने इससे पहले पढ़ी थी कि केंद्र पर जो बना कोण होता है या वृत्त की परिधि पर बना कोण केंद्र पर बने कोण का आधा होता है, या दुगने के सेंस में जब हम बोलते हैं तो कहते हैं कि एक चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण उसी चाप द्वारा जो शेष परिधि है उसके किसी भी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है। अब इस चीज को यहाँ पर जो चित्र बना हुआ है इसको थोड़ा सा समझ लीजिए ताकि आपको ये प्रश्न जो है वो समझ में आए। ऊपर आपकी ये क्यू दे रखा है, नीचे आपका जो है ये पी दे रखा है और ये आर दे रखा है, बीच में आपका केंद्र दे रखा है। तो ये जो आपका मान दे रखा है ना इस टाइप से करके, जिसमें ये ओ दे रखा है, ये वाला केंद्र वाला, ये वाला जो ऊपर वाला है क्यूब वाला जो बना है ये परिधि वाला कोण है, जो नीचे वाला ये गोलाई में आप देख रहे हैं ये वाला जो कोण है ये आपका केंद्र वाला कोण है। तो जब हम प्रमेय लगाएंगे तो ये हंड्रेड का जस्ट क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर डबल हो जाएगा, उस तरफ वाला नहीं, इस तरफ वाला, नीचे वाली साइड वाला। तो ये क्या हो जाएगा, इधर वाला 200 डिग्री जो है वो माना जाएगा। और आएंगे तो थोड़ा सा इस टाइप से बना सकते हैं, नीचे से ले जा करके जब हम प्रमेय लगाते हैं तब इस टाइप से इसको दर्शाते हैं कि इसका जस्ट डबल होता है। तो वही चित्र यहाँ भी बना है, बस थोड़ा सा इसको ऊपर कर दिया गया है, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। तो ये वाला जो मान है ये आपका 200 डिग्री हो जाएगा, और जो पूरा गोला होता है वो 360 डिग्री होता है, यानी कि जो बाकी बचा इधर वाला साइड है ये वाला एंगल, ये वाला जो है आप अगर 360 में से जो है वो घटा दें इस 200 को, तो बाकी बचा वाला उधर वाला भी निकल के आ जाएगा। तो आपका उधर वाला जो मान है इसको हम कहेंगे पी ओ आर, ऊपर वाला साइड जो है पी ओ आर, ये जो है आपका 360 माइनस 200 यानी कि 160 जो है वो निकल करके आपका डिग्री में जो है वो मान आ जाएगा। इसी कोई दूसरे तरीके से भी आप कर सकते थे। वो दूसरा तरीका क्या होता, वो ये होता कि जो पी ओ आर की वैल्यू है ये आप इसको इस टाइप से भी लिख सकते थे, एंगल पी ओ आर बराबर दोगुना 180 डिग्री माइनस 100 डिग्री, इस टाइप से भी आप कर सकते थे। मान इससे भी आपका जो है वो ऊपर वाला 160 डिग्री जो है वो आता। अब इसी को आगे कंटिन्यू करते हैं।
160 आपका मान आ गया, ये वाला 160 आ गया, और जो बना हुआ है एंगल पी ओ आर वाला, ये त्रिभुज टाइप से जो बना हुआ है, इसमें जो ओ पी वाली वैल्यू है, ये वाली, ये इस ओ आर के बराबर है। ओ पी जो है इसकी वैल्यू ओ आर के बराबर है। और अगर हम इन तीनों जो भुजाएँ हैं उनका योग दिखाएँ 180 डिग्री, तो कैसे लिख सकते हैं कि त्रिभुज O P R, O P R एक बार इधर वाला प्लस त्रिभुज ओ, त्रिभुज नहीं angle, angle O R P plus तीसरा हमने 160 डिग्री वाला निकाल ही लिया है, तो एक्स प्लस 160, और इन तीनों का योग किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के। अब यहाँ पर देखिए जो पी आर वैल्यू दे रखी है या ओ पी जो वैल्यू दे रखी है, हमने ऊपर बताया ना कि ओ पी जो है वो ओ आर के बराबर है, और यहाँ पर देखिए ओ पी आर है, ये ओ आर पी है, तो ओ पी को हम ओ आर भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो ये आर लिखा हुआ है इसको हम ओ पी बराबर ओ आर है, इसलिए यहाँ से रिप्लेस करके पी लिख सकते हैं। ये नेक्स्ट स्टेप में आप लिखेंगे, केवल पी नहीं पूरा पूरा आपका चेंज हो जाएगा, ओ पी आर जो है वो यहाँ पर आ जाएगा, दोनों जगह ओ पी आर आ जाएगा। अब इसको आगे जब सॉल्व करेंगे तो एंगल ये दो हो जाएंगे, O P R, O P R plus एक सौ साठ है और बराबर में 180 है, तो 160 बराबर के उधर जाएगा, बराबर में 180 माइनस में 160, 180 में से 60 घटाएंगे तो आपका बचेगा 20 डिग्री, और इधर वाला जो दो है ये भी आपका कटेगा जाके उधर से, ओ पी आर दो से आप जब इसे काटेंगे 10 डिग्री आपका मान जो है यहाँ से आ जाएगा। यही आपसे ओ पी आर की वैल्यू पूछी गई थी, ये आपकी 10 डिग्री आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। थोड़ा सा टिकड़म देखने में आपको लग रहा होगा, पर अगर आप चित्र पर ध्यान देंगे तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे। जिसको ये चीज़ नहीं समझ में आई है कि ओ हमने ओ पी आर को दोबारा ओ पी आर कैसे लिखा, इसको इधर भी आप समझ सकते हैं कि जब ये वाली जो भुजा है, कौन सी, ओ पी वाली, ये ओ आर वाली भुजा के बराबर हो गई है, तो ये वाला जो एंगल है ये एंगल भी तो इसके आमने सामने वाले बराबर हो जाएंगे। और जब ये दोनों बराबर ही हो गए तो हम इसको ओ पी आर को ओ पी आर दोनों एक साथ लिख सकते हैं, या चाहे तो ओ आर पी भी दो बार लिख सकते हैं। पर प्रश्न में आपसे ओ पी आर लिखा पूछा गया था, इसलिए हमने दोनों को ओ पी आर के फॉर्म में लिख लिया है। जो ओ आर पी था उसको भी हमने ओ पी आर के फॉर्म में लिख लिया, इसीलिए यहाँ पर जो है वो टू ओ पी आर हो गया था, और इससे आप मान निकाल सकते हैं। ये प्रश्न हमारा हुआ, ये हमने बताया था आपसे, लास्ट प्रश्न था हमारा। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, पर एक क्वेश्चन 2018 के पेपर में आया था, बहुत ही बेसिक सा था, उसमें ऐसा कुछ था नहीं, चित्र टाइप से केवल बनाना था। उसमें लिखा था कि एक वृत्त जो है उस पर दिए गए बिंदु से स्पर्श रेखा जो है वो खींचिए। इस टाइप से 2018 में जो है वो क्वेश्चन आया था। तो बाकी इसमें आपको कुछ नहीं करना था, चित्र ही बनाकर जो है वो दिखाना था।
तो आज वीडियो में इतना ही रखते हैं। अब पूछते हैं एक प्रश्न हम आपसे भी, पर उस प्रश्न को देखने से पहले वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम चैनल से जो भी ना जुड़े हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, Balaji Study Adda सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। तो प्रश्न आपका है इस वीडियो का, जिसको सभी लोग सॉल्व कीजिएगा और वीडियो के मेन कमेंट में आंसर टाइप करके बताइएगा। इस पर बेस्ड और भी क्वेश्चन जो है, जैसे आपका इसका आखिरी वाला चैप्टर है वृत्त की स्पर्श रेखा है, तो उसमें हम इस पे एक दो क्वेश्चन और हैं, उनको भी जो है वो अगले वाला जो पार्ट होगा उसमें कवर करा देंगे, जो एक दो क्वेश्चन रह गए होंगे। वैसे हमने टाइप टाइप के जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं सभी करा दिए। तो प्रश्न आपका है कि किसी वृत्त में उसके किसी लघु चाप का अंश माप 70 डिग्री है तो उसके दीर्घ चाप का अंश माप कितना होगा? ये आपका प्रश्न है। डीएलएड 2017 के द्वितीय बार के पेपर में आया था। इसमें एक छोटी सी हिंट मैं आपको दूंगा कि जो अंश माप है, अंश क्या होता है, मतलब पूरा एक राउंड सर्कल का होता है, वो कितने एंगल का होता है, बस उसी से ही आप इसे निकाल सकते हैं। मैंने इतनी हिंट दे दी, बाकी आप कोशिश करिएगा, सही गलत जो भी आपको आ रहा है आंसर हम इसका नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें जो है आपको बता देंगे। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे शाम के आठ बजे लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।